स्टूडेंट्स, phylum platyhelminthis की आज हम क्लास डिस्कस करेंगे class Monogenea. Class Monogenea have one generation in their life cycle. इनके life cycle में सिर्फ एक ही जनरेशन होती है। मोनो मतलब वन और जेनरा मतलब जनरेशन, सो वन जनरेशन। एक एग से सिर्फ एक ही अडल्ट जो है वो डेवलप होता है। जो Monogenea है ये एक्टोपैरासाइटिक फ्लैटवर्म है, यानी एक्सटर्नल पैरासाइट्स हैं। पैरासाइट्स हम ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं जो होस्ट, होस्ट जो है, जो होस्ट से न्यूट्रिएंट्स हासिल करते हैं और बदले में होस्ट को नुकसान पहुंचाते हैं। सो, ये Monogenea जो है ये एक्टोपैरासाइटिक फ्लैटवर्म है। सो, ये एक्टोपैरासाइट्स किन स्पीशीज़ पे होते हैं? तो ये फिशेस के एक्टोपैरासाइट्स हैं। ये फिशेस की फिन्स और गिल्स पर अटैक करते हैं। इनका जो life cycle होता है वो डायरेक्ट होता है, यानी इनमें कोई भी इंटरमीडिएट होस्ट जो है इनको रिक्वायर नहीं होता। इनका life cycle डायरेक्ट होता है। जो इनका अडल्ट होता है वो हर्माफ्रोडाइट होता है, यानी इनमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। बाज़ जो Monogenea हैं वो ओविपेरस हैं, लेकिन कुछ Monogenea जो है वो विविपेरस है। जो ओविपेरस हैं ये एग को रिलीज़ कर देते हैं वाटर में, जबकि जो विविपेरस है वो अपने लार्वा को रिलीज़ करते हैं और लार्वा जो है वो किसी दूसरे होस्ट के साथ जल्दी से अटैच हो जाता है। इसकी दो एग्जाम्पल हैं Class Monogenea की, ग्रायोडिक्टाइलस एंड डिक्टाइलोगायरस। जो ग्रायोडिक्टाइलस हैं ये एग्जाम्पल है विविपेरस की। ये जो है ये विविपेरस हैं और जो ग्रायोडिक्टाइलस है ये फ्रेश वाटर और मरीन वाटर दोनों जो है फिशेस को अफेक्ट करते हैं। दोनों फिशेस के एक्टोपैरासाइट, जो ग्रायोडिक्टाइलस है ये फ्रेश वाटर और मरीन वाटर स्पीशीज के एक्टोपैरासाइट्स हैं और ये विविपेरस हैं, यानी लार्वा को रिलीज करते हैं। जबकि जो डिक्टाइलोगायरस हैं ये सिर्फ जो फ्रेश वाटर स्पीशी, फिश हैं उन पर अटैक करते हैं। जो ग्राइड, जो डिक्टाइलोगायरस हैं ये ओविपेरस हैं, यानी एग को ले करते हैं। जो Monogenea है इनके पास ना तो Respiratory system होता है, ना इनके पास स्केलेटल सिस्टम होता है इनका, और ना ही circulatory system प्रेजेंट होता है। इनका जो digestive system होता है वो भी सिंपल होता है और टर्मिनल, टर्मिनल ओपनिंग जो है वो प्रेजेंट नहीं होती। टर्मिनल ओपनिंग यानी एनस प्रेजेंट नहीं होती, सिंपल है। फेरिंग्स होती है, इंटेस्टाइन इनके पास प्रेजेंट होती है, लेकिन जो टर्मिनल ओपनिंग है जिसे हम एनस कहते हैं वो प्रेजेंट नहीं होती।
जो Monogenea है इनके पास वेल डेवलप्ड अटैचमेंट स्ट्रक्चर होते हैं, जिनकी मदद से ये होस्ट के साथ अटैच हो जाते हैं और वहाँ से न्यूट्रिएंट्स वगैरह हासिल करते हैं। इनका जो इंटीरियर स्ट्रक्चर है उसको हम कहते हैं प्रोहेप्टर। ये इनका जो इंटीरियर अटैचमेंट स्ट्रक्चर है इसको प्रोहेप्टर कहा जाता है, जबकि जो पोस्टीरियर अटैचमेंट स्ट्रक्चर है इसको पोस्टेप्टर कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं इनके लाइफ साइकिल की। तो इनका जो लाइफ साइकिल है वो बहुत सिंपल है। जितने भी platyhelminthis पैरासाइट्स हैं सबसे ज़्यादा सिंपल लाइफ साइकिल है वो Class Monogenea का है। ये जो है एक्टोपैरासाइट है फिश के, जैसे हमने आगे बात की कि ये एक्सटर्नल पैरासाइट है, एक्टोपैरासाइट है। ये फिशेस की गिल्स पे अटैच हो जाते हैं, गिल्स जो फिलामेंट्स हैं वहाँ पर ये अटैच हो जाते हैं और वहाँ पर गिल्स के जो एपिथेलियल सेल्स हैं उनको खाते हैं। अब ये जिस भी फिशेस, फिश को ऊपर अटैक करते हैं ये वाले पैरासाइट्स, तो क्या होता है वो फिश जो है सुस्त हो जाती है। जिस भी फिश के साथ ये पैरासाइट अटैच हो जाता है तो वो फिश सुस्त हो जाती है और पानी की सरफेस पे मूव करना शुरू कर देती है। उसके अलावा जिस जगह पर ये पैरासाइट अटैच हो जाता है, गिल्स पर अटैच होता है, तो गिल्स का जो एरिया होता है वहाँ पर स्किल, स्केल जो होते हैं फिश के वो रिमूव हो जाते हैं, वो एरिया स्वेलो हो जाता है, फूल जाता है और वहाँ से एक फ्लोट जो है वो सिक्रीट होता है, पिंकिश फ्लोट सा जो सिक्रीट होना शुरू हो जाता है। ये जो है हर्मेफ्रोडाइट है, जैसे हमने आगे बात की एडल्ट जो होते हैं इसका हर्मेफ्रोडाइट होता है, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इनमें जो है इनमें भी सेल्फ फर्टिलाइजेशन जो है नहीं होती, बहुत रेयर होती है या होती ही नहीं है। जो फर्टिलाइजेशन है वो जो है वो क्रॉस फर्टिलाइजेशन होती है। हमने ज़्यादातर बात की कि इसके ज़्यादातर जो स्पीशीज़ है वो एग लेइंग है। सो एग जो है उसको रिलीज़ कर दिया जाता है वाटर के अंदर। एग जो है वो हैच करता है और रिलीज़ करता है सिलिएटेड लार्वा, जिसे हम आनको मिरासीडियम कहते हैं। एग हैच होता है और एग से सिलिएटेड लार्वा रिलीज होता है। लार्वा जिसके पास बहुत सारे सीलिया प्रेजेंट होते हैं उसको आनको मिरासीडियम कहते हैं। जो आनको मिरासीडियम है ये सिलिएटेड होता है और इसके पास बहुत सारे अटैचमेंट ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं जिनकी मदद से ये अटैच हो जाता है। सो ये स्विम करता है और दूसरी जो फिश, जो फिशेस प्रेजेंट होती हैं वहाँ पर उसकी बॉडी के साथ जाके अटैच हो जाता है अपने ओपिस्थेप्टर की मदद से। It finally develop into adult, और वहाँ पर ही ये, अ, कंप्लीट जो इंडिविजुअल है, जो अडल्ट है, वो वजूद में आता है।